जय महाकाल नमास्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल आल में से ग्यान सब्सक्राइब आपके स्वागात है दोस्तों आज मैं आपके लिए एक जो भी साथक बंदू है उनके रहे मैं सिद्धी अमंत्र मैं आप लोग को बताते चला जा रहा हूं तो आज मैं आपको लिए को में और जिसमें परितिन के सिधि के बारे में जिक्र किया गया था तो मैं ब्रतिस सिधी के बारे बता हूंगा उससे पहले मैं चाहूंगा आप लोग लोग क olmas बताने के लिए ओए क्शले कुछ बैक्ति आओं जिनको मंत्र और तंद्रम श्वास नहीं में पुछते कि यह यहां शाधना किया है नहीं किया है तो कुछ accurate मंत्र किताभ में मिल इस चैनल में लहीं जनकारी बताऊंगा जो कि मैं खुद किया हूँ या फिर उसके बारे में हमारे ग्रामीडी आखे में जो ही इन मंत्रों को प्रयोग करके भूत प्रेथ और साधना जिन जिनाद और भूत धराना भूत छुडाना और वसी कराण और मारान बान चलाना इन सब के बारे में जो जनकरी रखते थे उनको जो है मैं पूछ करके वह जानकरी विलुप्त नहों कि पहले समय में इस इस मंत्र से और यहां जनकरी से ऐसा होता था ऐसा मेरकी जनकरी देने को उदेश है उसी संदर्व में परितिन के सिध्धी उनके बारे में पूछा गया था कमेंड में कि कि परितिन के सिध्धी करते हैं इस इस इसे मैंने पूर देखैने तब यहको पूर समझ में आएगा तो आपको बता रहा हूं परितिन का सिध्धी किस तरह करते हैं परितिन सिध्धी होता क्या है परितिन का अगर किसी को सिध्ध हो गया हो तो अकसर बात आता है कि किसी के छोटा बच्चा हो या कोई वेक्ति जन्नौ चोटा बच्चा जो उसको रोनी भूत धरा देते हैं तो परितिन को भेज दिया जाता हूं के पास अनुदन कर दिया जाता है तो कैसे मैं बात हुआ प्रियो के पताऊंगा पहली सिर्वाच करना है उसका इस같़ माल कैसे उसका किसे बाषाए उसके बारे वहको बताऊंगा नो और इसको परितिन सिद्धी को जो है क्रिश्न पक्ष अंध्यारी पक्ष की सनिवार को दिन आपको आरमकरना आ है रिख एसको जैकी 21 दिन के सिद्धी है इसको सनिवार को आरम करना है सनीमार् के एक दिन पूर्व यानिकी सुक्रवार के साम को, आपको चले जाना है किसी बोईर पेड के पास में, जिसे हिंदियम बेर कहते हैं उसके पेड कि आपको पास जले जाना है चामल तोड़े से जल आपको लेके जाना है और निमांतर देना है कि कि निंदिन की तो आपको निम निमांतर दे दिना है दो नहीं करना है और आपको जमिन में में सोना है मास मचली इतादी का स्यमन नहीं करना है नहीं नसा उसे का आपको स्यमन नहीं करना है जमिन में सोना है इस तरह 21 दिन चलेगा साथिक भोजन करना यह सबसे उत्तम होगा बड़ों का असिरवाद लेना यह जरूरी है आपको और 21 दिन तक अंतरगत आपको रोज थोड़ी थोड़ी सी चीनी जो है चवरासी मुने के समान चीटियों में आपको रोज भोग लगाना होगा 21 दिन तक उसके बाद में आपके इसमें कुछ समागरी कर सकता पड़ेगा जैसे मेगिन का साड़ी और लाल चूडी लाल फीता औ है सरत वाद में आरम करना संब्सक्राइब को अपको राती आतरी में सौच जाना होगा जो पाल कस जाता है उनको उस बेर के पी पाने के डालना होगा जूंद content किल अं отвеч जाना है आपको बैठ येकाता है उसके या फिर लाल क्रार दर्क आफHer आपको 108 बार मंत्र पढ़ना होगा या फिर कि 108 बार आपको मंत्र पढ़ना है आपको वहां पर जाना है सौच के पढ़ना उसके बाद में बैठना दक्षिर की आपको मुख रहेगा 108 बार मंत्र पड़ना है मंधर बार ने के बाद में आपको 7 दिन होने के बाद में साथ def creo या अवणे सिंठ करके जाएं उबको और हखों। कि आपको साते दिन के बाद में आपको पता चल जाएगा कि कोई आज आ रहा है या कैसा है इसमें अनभाव यह होता है कि अचानल कोई आपको पूजा करने लगे का कि अवह आपके बास आवाज आगे जैसे को दूर से अब मारने मारेगा आपके पास आसपास गिरेगा ऐसा होता है जोए भीज दिन के दिन तक चलते रहना है चब यहाँ क्यारा दिन पंद्रा दिन सोला दिन एटार दिन थार दिन हो जाएगा दो थीज दिन तक आप आप को पानी को देते रहेंगे और जाप करते तो उस दिन आपको जल नहीं देना है जल को रख लेना है उसके दावाँ पर बैठ जाना है बैठने के बाद में आप जो जल जाब करते रहना है जब मंत्र जाब करते रहेंगे तो वह स्वेम आपके सामने आएगा जल मांगने लगेगा तब आपको वचन बद्ध करना होगा कि मैं जब भी बुलाओं तब आपको आना होगा मैं जो कार्य करूँ उसे आपको करना होगा मैं जहां भेजू वहां आपको जाना होगा इसे तिर्वचन बध करने के बाद में ही उसको जल देना है और उसके बादे मेगिन का साड़ी उस साड़ी को आप जब रखोगे तो व सब्सक्राइब करना है उसके बाद में जाल और सोधा सिंगा आपको दे देना है और बद कर लेना है इस तरह जो एप परितिन का सिद्धी हो जाता है लेकिन इसमें इध्यान रखें आपको रख्षा इध्यान मांत्रा आना बहुंच जरूरी है इसमें तो यह इस तरह परेतिर के सिद्धी होता है इसका मंत्र को बताने से पहले मैं एक बात आप लोग से सभी सानुरत करूंगा कुछ इसमें कुछ वैकती सफल हुए और कुछ लोग तो वहाँ से वापस चली क्योंकि उसका और स्कती को आप करने में के भ AUGGHROW européen के भून विश्वास हो आप पूरक्षा मंत्र विधान आता हम जान करे तो भी सदना करें अब अब आית का बंद्र क्या है मंत्र यह ग्रामीड है अग गुरु मुखी है मंत्र इस प्रकार है कहा जाथस बनसुद्री आसन में आप अहिराहू फोंद्री छारबे चुन्दी बजाबे चुड़ी मुख में बोला हो परितिन तूरी परगठ हो जा सर्वकाम सिध करवे यहीं इसका मंत्र है मंत्र में एक बार और बोल देता हूँ क्योंकि यह मंत्र में लिख नहीं सकता हूँ क्योंकि यह मंत्र गुरु मुखी है इसलिए एक बार खिर बोल देता हूँ कहा जाथस बनसुद्री आसन में आप अहिराहू फोंद्री च्छारवे चुंदी, बजावे चुड़ी, मुख मा बोला हो परितिन तूरी, सर्वकाम प्रगठ हो जा, सर्वकाम सिध्य करवी. यह यहीं मंत्र है इसी मंत्रशा में पस्धितिय का सदविए करें करें कौन अगर में उनल को सब्सक्राइब कर लिए बगाले यह क्धों कोई वीडियो करनें लुज्ञवाएं पहले मिल सके वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्स जय महाकाल